हे गाइस, तो चलिए आज हम लोग पढ़ेंगे राइमर टीमैन रिएक्शन, ठीक। तो देखो इस रिएक्शन को समझने से पहले मैं आपको इसमें क्या-क्या यूज होता है और कैसे बनता है, ठीक, इसको मैं ऊपर ऊपर आपको पहले बता दे रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको समझाऊंगा कि कैसे ये रिएक्शन होता है, ठीक। तो चलिए इसको जल्दी जल्दी पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको इस रिएक्शन को आ, करना होता है, ठीक। उसके बाद हम आपको इसको डिटेल में बताएंगे, ठीक। तो देखो इस रिएक्शन में क्या होता है, ऐसे एक फिनॉल होता है, ठीक, यहाँ पर ऐसे एक फिनॉल होता है, ठीक, इसको फिनॉल बोलते हैं, ठीक। और यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर ये क्लोरोफॉर्म होता है और क्लोरोफॉर्म होता है, उसके बाद यहाँ पर थ्री के ओ एच होता है, ठीक। और यहाँ पर ये आपस में रिएक्शन करके यहाँ का थ्री, यहाँ का थ्री के और यहाँ का थ्री सी एल, ठीक, तो ये बना लेता है, यहाँ पर बना लेता है, ठीक, प्लस का थ्री के सी एल बन जाता है, ठीक, प्लस में यहाँ पर जो होता है टू एच टू ओ बन जाता है, और यहाँ पर जो फिनॉल होता है, ठीक, ये बन जाता है सैलिसिल्डिहाइड में, ठीक, बन जाता है, और यहाँ पर सी एच ओ हो जा हो जाता है, ठीक। और इसको बोला, ये जो प्रोडक्ट आपका है इसको बोला जाता है सैलिसिल्डिहाइड, ठीक, इसको बोलते हैं सेल सैलिसिल्डिहाइड, ठीक, ये आपका है सैलिसिल्डिहाइड, ठीक, ठीक। This reaction is called Reimer Tiemann reaction which is most important for your board exam, ठीक। तो चलिए आप समझते हैं कि इस रिएक्शन को कैसे हमने किया, यानी इसकी जो क्रियाविधि है उसको चलिए समझते हैं, ठीक। देखो अब वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा, अगर आपको समझ में आ जाएगा ना तो बहुत आपको अच्छा लगेगा, ठीक। तो चलिए अब इसको समझते हैं और आप बड़े ध्यान से इसको देखिएगा, ठीक। तो देखो यहाँ पर सबसे पहले क्या होता है, यहाँ पर आपको पता हो चुका है कि यहाँ पर हम सबसे पहले लेंगे फिनॉल, ठीक, ये है हमारा फिनॉल। तो अब यहाँ पर देखो क्या होता है, ये होता है हमारा फिनॉल, ठीक। अच्छा फिनॉल क्या होता है, देखो बेंजीन रिंग से अगर सीधा OH समूह जो जुड़ा होता है इसी को बोला जाता है, यानी बेंजीन रिंग पर सीधा OH समूह अगर जुड़ा हो तो उसको हम फिनॉल बोलते हैं, ठीक। ये है आपका फिनॉल, ठीक। अच्छा अब आपको पता होगा कि ये जो कॉर्नर होते हैं, यहाँ पर जो कोने बने हैं, एक यहाँ पर बना है, एक यहाँ पर बना है, एक यहाँ पर बना है, एक यहाँ पर, यहाँ पर, ठीक। तो यहाँ पर कार्बन होता है, ठीक, कोने पर क्या होता है, कार्बन होता है, आपको पता होगा। अब देखो यहाँ पर जो कार्बन है, ठीक, अगर कार्बन है तो कार्बन की संयोजकता कितना होता है, देखो कार्बन पर इसकी चार संयोजकता होती है, यानी इसके चार बॉन्ड लगे होते हैं इस तरह से, ठीक, यानी कार्बन के, इस कार्बन के दो बॉन्ड यानी यूज हैं। और देखो यहाँ पर समझो, यहाँ पर, यहाँ पर ये जो फिनॉल है, यहाँ पर देखो ये क्या होता है, ठीक, यहाँ पर ये जो फिनॉल होता है वो ऐसे होता है, ठीक।
आप यहाँ पर ये OH जुड़ा होता है, ठीक, और यहाँ पर ये जो फिनॉल होता है, यहाँ पर जो रिंग होता है अंदर, ठीक, ये ऐसे होता है, यहाँ पर ये यहाँ पर ऐसे लगा है, उसके बाद एक छोड़कर यहाँ पर दूसरे पर लगा होता है, फिर इसको छोड़कर फिर यहाँ पर ऐसे लगा होता है, ठीक। तो इस तरीके से ये होता है, ठीक, यहाँ पर लगा होता है, ठीक। इसको, इस फिनॉल को आप चाहो तो ऐसे बना सकते हो, इस प्रकार से बना सकते हो, या या फिर आप चाहो तो यानी कि इसको ऐसे गुलंडा यहाँ पर बना सकते हो, ठीक, गोल गोल बना सकते हो, ठीक। ये हमारा फिनॉल होता है, ठीक। अब देखो यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर मान लिया एक कार्बन है, ठीक। अब यहाँ पर हमको ये समझा रहे थे कि यहाँ पर जो कार्बन है, कार्बन की कितनी संयोजकता होती है, चार संयोजकता होती हैं, ठीक। अब चार संयोजकता में यहाँ पर हम आपको ये फील करा रहे हैं कि यहाँ पर जो होता है, यहाँ पर एक हाइड्रोजन भी होता है, ठीक। अब यहाँ पर कैसे हाइड्रोजन होता है, देखो ये डबल, यानी इधर ये क्या है, डबल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, ठीक। तो यानी इसके डबल बॉन्ड ये बिजी हैं, एक ये बिजी है, एक ये बिजी है, मतलब इसके डबल बॉन्ड इधर खाली, एक बॉन्ड इधर जुड़ा हुआ है, ठीक। यहाँ पर एक कार्बन है, यहाँ पर ये कार्बन है, ये डबल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, एक इधर जुड़ा हुआ है। तो देखो यहाँ पर इसकी कितनी संयोजकता, यहाँ पर एक, दो और यहाँ पर ये तीन, तीन संयोजकता। तो यहाँ पर एक, देखो आप इसको ऐसे समझो, यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर ये डबल बॉन्ड से ये कार्बन जुड़ा हुआ है, ठीक। उसके बाद यहाँ पर जो ऊपर है, यहाँ पर ये वाला जो यहाँ, यहाँ पर, यहाँ पर वाला जो कार्बन है वो यहाँ पर क्या होता है, सिंगल बॉन्ड से जुड़ा होता है, ठीक। तो यहाँ पर देखो दो एक तीन, तीन संयोजकता है, तो यहाँ पर एक, आ, यहाँ पर बॉन्ड खाली होता है जहाँ पर एक हाइड्रोजन जुड़ा होता है, ठीक। तो यानी कि यहाँ पर जो कार्बन है उसके पास एक हाइड्रोजन है। देखो यहाँ पर मेरे कहने का मतलब सिर्फ ये है कि यहाँ पर एक हाइड्रोजन होता है, ठीक। यहाँ पर आप चाहे प्रेजेंट करो या ना करो, बट यहाँ पर एक हाइड्रोजन छिपा ही होता है, ठीक। एक एच हम यहाँ पर निकाल दे रहे हैं, ठीक, ऐसे इसलिए निकाल रहे हैं क्योंकि अभी अभी रिएक्शन में ये काम होगा, ठीक, यूज होगा आपके। तो जब, और यहाँ पर हम इसको इसलिए निकाल कर बता रहे हैं ताकि अभी जब यूज होगा तो आपको फील आ सके कैसे यहाँ पर क्या हुआ है, ठीक, हम आपको अच्छे से इसको बता सकें, इसलिए हमने इसको यहाँ पर निकाल दिया, ठीक। वैसे तो यहाँ पर जो H होता है, हाइड्रोजन जो होता है, वो यहाँ पर छुपा होता है, ठीक, हमेशा यहाँ पर प्रेजेंट होता है लेकिन यहाँ पर छिपा होता है। आपको अच्छे से समझने के लिए, आपको फील दिलाने के लिए हम यहाँ पर इसको प्रेजेंट कर दिए हैं, ठीक। अब देखो यहाँ पर इसके बाद यहाँ पर यूज होता है हमारा क्लोरोफॉर्म। क्लोरोफॉर्म आपको पता है C H C L three. यहाँ पर हम C H C L three को हम आपको अच्छे से समझने के लिए इसको हम ऐसे लिख दे रहे हैं, ठीक। ये भी तो आपका क्या है, क्लोरोफॉर्म है, यानी कि C H C L three हो गए, ठीक। और यहाँ पर जो के ओ एच होता है उसके तीन अणु यूज करते हैं। के ओ एच क्या है आपका, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। तो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड यूज कर सकते हो या फिर आप सोडियम हाइड्रोक्साइड यूज कर सकते हो, यानी एन ए ओ एच यूज कर, यूज कर सकते हो, ठीक। तो चलिए यहाँ पर हम के ओ एच ही यूज कर रहे हैं, ठीक। तो यहाँ पर के ओ एच भी तीन होते हैं, ठीक, यहाँ पर ये भी इसके तीन अणु यूज होते हैं, ठीक। तो यहाँ पर इसको हम ऐसे लिख दिए, ठीक। अब यहाँ पर देखो यहाँ पर होता क्या है, अब यहाँ पर ये जो तीन सी एल है और यहाँ पर जो तीन पोटेशियम है, यानी कि यहाँ पर ये तीनों पोटेशियम और ये तीन सी एल, ठीक, ये आपस में क्रिया करके अपना अपना बॉन्ड तोड़कर आपस में क्रिया करके ये बना लेते हैं कितने, एक के सी एल, दो के सी एल, तीन के सी एल, यानी थ्री के सी एल बना लेते हैं, ठीक। सबसे पहले ये थ्री के सी एल बना लेते हैं प्लस में। अब यहाँ पर देखो क्या होता है प्लस में, अब यहाँ पर देखो यहाँ का ओ एच, यहाँ का ये ओ एच और यहाँ का ये जो हाइड्रोजन है, ठीक, ये ओ एच और ये हाइड्रोजन, ये दोनों आपस में जुड़कर क्या बना लेता है, जल बना लेता है। देखो जल क्या होता है हमारा, जल हमारा होता है एच टू ओ होता है। तो देखो यहाँ पर एक एच ये, एक एच ये, दो एच और ये ऑक्सीजन, तो यानी ये एच टू बना लेते हैं, ठीक, ये दोनों आपस में मिलकर एच टू बना लेते हैं, ठीक। तो चलो हम यहाँ पर एच टू लिख दिया हमने, ठीक, एच टू ओ, ठीक, ये जल हो गया, ठीक। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो ऑक्सीजन है, यहाँ पर ये ऑक्सीजन अभी बचा हुआ है, ठीक। देखो ऑक्सीजन की जो संयोजकता होती है वो कितना होता है, दो होता है, यानी ऑक्सीजन जो होता है हमेशा डबल बॉन्ड से जुड़ता है। तो यहाँ पर कैसे जुड़ा हुआ है, यहाँ पर के है और यहाँ पर एच है, ठीक। तो देखो यहाँ का तो एच यानी इस ऑक्सीजन का एच भी निकल चुका है, ठीक, और यहाँ का इसका जो पोटेशियम है ये भी निकल चुका है, यानी कि यहाँ पर जो ऑक्सीजन है इसकी दोनों संयोजकता क्या है, खाली है, यानी इसके दोनों बॉन्ड क्या है, खाली हैं, तो इन दोनों बॉन्ड पर कोई भी जुड़ सकता है, ठीक। तो अब देखो, अब यहाँ का जो ए ओ एच, यहाँ पर जो ओ एच बचा है, ये ओ एच और यहाँ का इस बेंजीन, यहाँ पर इस फिनॉल का यहाँ का जो एच है, ठीक, ये ओ एच और ये एच, ये दोनों आपस में जुड़ जाते हैं, यानी यहाँ से ये हाइड्रोजन अपना बॉन्ड तोड़ देता है, तोड़कर इस ओ एच के साथ जुड़ जाता है, तो यहाँ पर ये दोनों भी जल बन जाएगा। तो जल के अणु कितने हो जाएंगे, दो जल के अणु हो जाएंगे, ठीक। तो यहाँ पर दो जल के अणु बन जाते हैं, ठीक। अब यहाँ पर सब तो बन चुका है, तो यहाँ पर ये सी एच बचा है और यहाँ का ये ऑक्सीजन बचा है। अब देखो इस सी एच यानी इस कार्बन की चार संयोजकता थी, यहाँ पर इस कार्बन की चार संयोजकता थी, यानी ये इसके यहाँ पर देखो सी एल जो थे ट्रिपल बॉन्ड से जुड़े थे और तीनों सी एल यानी निकल चुके हैं, तो इस कार्बन के पास तीन स्थान खाली हो चुका है जुड़ने के लिए। नहीं, देखो जैसे कि आपके बेंच पर चार लोग बैठे हैं, अब चार लोग में तीन लोग अगर उठकर चल दिए, चार लोग में अगर तीन लोग उठकर चल दिए तो वहाँ पर तीन लोगों को बैठने के लिए स्थान खाली हो चुका हो जाएगा, हो जाएगा नहीं हो जाएगा, ठीक, हो जाएगा। अब उसी तरह से यहाँ पर तीन स्थान खाली हो चुके हैं। अब यहाँ पर ये ऑक्सीजन, इस ऑक्सीजन यहाँ पर देखो दो लोग थे और ये दो लोग खाली हो चुके हैं, तो इस ऑक्सीजन के पास भी दो स्थान खाली हो चुका है, तो ये दो ऑक्सीजन जो हैं यहाँ पर आकर इस कार्बन से जुड़ जाएगा। तो देखो ये सिर्फ दो ही लोगों का स्थान ले सकता है, यानी कि यहाँ पर इसके दो बॉन्ड थे, मतलब कि यहाँ पर ये जो ऑक्सीजन है, ठीक, यहाँ पर इस कार्बन को ऐसे आप समझिए, देखो यहाँ पर ये जो है, यहाँ पर ये हाइड्रोजन यानी एक हाइड्रोजन इस पर जुड़ा हुआ है, उसके बाद इसकी कितने ऐसे एक दो तीन, यानी कि तीनों ये जुड़े हुए थे, तो इसके इस तरह से तीन इसके बॉन्ड खाली हो चुके हैं, ठीक। और यहाँ पर जो ऑक्सीजन है, ये ऑक्सीजन यहाँ पर कैसे है, ये ऑक्सीजन यानी डबल बॉन्ड इसके खाली हो चुके हैं, ठीक। ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से जुड़ता है, तो इन दोनों डबल बॉन्ड पर आकर ऑक्सीजन जुड़ जाएगा, ठीक। ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से जुड़ चुका है। अब यहाँ पर कार्बन का एक स्थान खाली है, यानी कार्बन का एक बॉन्ड अभी खाली है, तो ये कार्बन क्या करेगा, यहाँ पर भी तो एक स्थान खाली हो चुका है, तो यहाँ पर ये पूरा उठकर ये इसके साथ आकर एक बॉन्ड बना लेता है, तो यहाँ पर ये बन जाता है हमारा सैलिसिल्डिहाइड। आप समझ रहे हो ना, इस तरीके से बनता है हमारा सैलिसिल्डिहाइड, ठीक। और यहाँ पर ये OH है और यहाँ पर ये, ये हो जाता है सी एच ओ, ठीक। यहाँ पर इसको हम लिख सकते हैं सी एच ओ, ठीक। यहाँ पर ये सी, ये एच, ये ओ, ठीक। तो ये सी एच ओ इस तरह के यहाँ पर आकर जुड़ जाता है, ठीक। और इस प्रोडक्ट का नाम जो है ये क्या है आपका सैलिसिल्डिहाइड, ठीक। मैंने वहाँ पर लिखकर बताया ना, तो ये आपका क्या है सैलिसिल्डिहाइड, ठीक। तो यहाँ पर कुछ भी नहीं हुआ है, ये आपका फिनॉल है, ठीक। और यहाँ पर ये C H C L three है, ये आपके, आ, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है, ठीक। यहाँ पर ये दोनों आपस में मिलकर क्या बना लिए, ती थ्री के सी एल बना लिया। और उसके बाद में यहाँ पर ये दोनों आपस में मिलकर यानी कि एक ओ एच और यहाँ का एक एच, ये यहाँ पर जल बना लेगा, और यहाँ का एक ओ एच और ये इसका एक एच, ये आपस में मिलकर एक जल बना लेगा, तो यहाँ पर जल के दो अणु बन जाते हैं। और उसके बाद यहाँ का ये ऑक्सीजन बचा है, यहाँ का ये सी एच है, तो ये आपस में जुड़कर यहाँ पर ये बना लेते हैं सी एच ओ, और ये सी एच ओ यहाँ पर आकर जुड़ जाता है, ठीक। तो इस तरीके से यहाँ पर सैलिसिल्डिहाइड बन जाता है और this reaction is called Reimer Tiemann reaction, ठीक। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे राइमर टीमैन रिएक्शन होता है। तो अगर आपको ये रिएक्शन समझ में आ गया है तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ठीक। देखो मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बता दूं तो देखो ये जो Chemistry में जो रिएक्शन वगैरह होते हैं, कोई भी नेम रिएक्शन हो या कोई भी रिएक्शन हो, तो अब, अब आप इसको मतलब आप प्रैक्टिस करिएगा, ठीक। क्योंकि क्या होता है ना कि आप कितना भी आप समझ लो, कितना भी कुछ कर लो, ठीक, कितना भी इसको याद कर लो, समझ लो, ठीक, इसको ज़्यादा से ज़्यादा आप दो, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, इतने दिन तक आपको याद रहेगा। ज़्यादा से ज़्यादा आपको चार दिन, पाँच दिन या तक मान लिया याद रहा, ठीक। फिर उसके बाद क्या होगा ना कि आप भूल जाएंगे, ठीक। तो इसलिए आप इसको प्रैक्टिस ज़रूर करिएगा, ठीक। अब भूल जाएंगे वहाँ पर आप कुछ भी नहीं भूलेंगे, ठीक। अगर आपको फिनॉल मिल गया, क्लोरोफॉर्म मिल गया, अगर के एच, अगर इतना आपको याद है ना, तो हमारे समझ से अगर आप इसको समझ चुके होंगे अच्छे से, तो अब आप इस इतना सब बना ले जाएंगे, ठीक। इसका ये बना ले जाएंगे, ठीक। आप इसको नहीं भूलेंगे, हमें पता है, ठीक।
अगर आप भूलेंगे, यानी चार पाँच दिन के बाद जो भूल जाते हैं वो जानते हो क्या बोलते हैं, आप यही बोलोगे कि यहाँ पर फिनॉल यूज हुआ था कि कुछ और यूज हुआ था, मतलब आप यही भूल जाते हो कि क्लोरोफॉर्म यूज हो रहा है कि क्या हो रहा है यहाँ पर, ठीक। तो अधिकतर हमने देखा है, जो हमने खुद एक्सपीरियंस जो किया है वो यही चीज़ एक्सपीरियंस किया है कि अधिकतर आप यही भूल जाओगे। अगर आप, अगर आप मतलब रिएक्शन को अच्छे से समझ चुके हो कैसे वो रिएक्शन होता है, तब आप अगर आप भूलोगे तो इतना ही चीज़ भूलते हो, और अगर आपको इतना चीज़ याद आ गया तो आप इसको आराम से बना ले जाओगे, ठीक। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कैसे ये रिएक्शन हुआ है, और इसको तीन चार बार आप जो जितने भी बार आप प्रैक्टिस करना चाहें आप प्रैक्टिस करिएगा, ठीक। और अगर कोई भी डाउट हो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ठीक। इसी तरीके से हम आपको जितने भी नेम रिएक्शन है ये सब बताते रहेंगे। तो सो चलते हैं, मिलेंगे किसी अगले वीडियो में। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, क्योंकि यहाँ पर डेली इसी तरह के एजुकेशनल वीडियो मिलते रहते हैं। So thanks for watching and see you again in next video.